हाय फ्रेंड्स, insurance Technical पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। यहाँ आपको मिलती है सिर्फ और सिर्फ insurance की जानकारी insurance प्रोफेशनल के द्वारा, वह भी बिल्कुल आसान भाषा में। आज हम बात करने वाले हैं कोरोना रक्षक पॉलिसी के अंतर्गत क्लेम रिजेक्शन के एक कारण के बारे में, जिसके कारण क्लेम रिजेक्ट हो रहे हैं। पहले बात करेंगे इस कारण के बारे में, उसके बाद बात करेंगे इस कारण से क्लेम को रिजेक्ट होने से कैसे बचाएं, और उसके बाद बात करेंगे यदि आपका क्लेम रिजेक्ट हो जाता है तो आप क्या करें। दोस्तों, कोरोना रक्षक पॉलिसी का जो बेसिक स्ट्रक्चर है उसके अनुसार कोरोना पॉजिटिव होने के बाद कम से कम 72 आवर्स का हॉस्पिटलाइजेशन जरूरी है। बहत्तर घंटे के हॉस्पिटलाइजेशन पूरा होने के बाद पॉलिसी लेने वाले ने जितने सम इंश्योर्ड की पॉलिसी ली है वह payable हो जाता है। एक व्यूअर ने कमेंट करके बताया कि उन्होंने स्टार हेल्थ से कोरोना रक्षक की पॉलिसी ली थी। कोरोना पॉजिटिव होने के बाद वो छह दिन तक हॉस्पिटलाइज रहे। जब उन्होंने क्लेम किया तो insurance कंपनी ने क्लेम को रिजेक्ट कर दिया और क्लेम को रिजेक्ट करने का जो कारण दिया उसे आप यहां स्क्रीन पर देख सकते हैं। आप वीडियो को यहां रोककर इसे पूरा पढ़ सकते हैं। मैंने इसे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दे दिया है। इसे पूरा पढ़कर मैं आपका समय खराब नहीं करूंगा। जो काम की बात है उसे बताता हूं। इसमें लिखा है All India Institute of Medical Science New Delhi and Ministry of Health and Family Welfare Government of India के गाइडलाइन के अनुसार पेशेंट को home quarantine की जरूरत थी। इसके बावजूद पेशेंट को हॉस्पिटलाइज करके ट्रीटमेंट दिया गया, जिसके कारण क्लेम को रिजेक्ट किया गया है। इस पॉलिसी के लिए आईआरडीए ने गाइडलाइन जारी की थी। उस गाइडलाइन के ऑपरेटिव क्लॉज को देखें तो उसमें भी यही बताया गया है, जिसे आप यहां देख सकते हैं। तो यहां पहली सावधानी यह रखनी है कि कोरोना पॉजिटिव होने के बाद आप अपने हॉस्पिटलाइजेशन का डिसीजन खुद ना लें, इसका डिसीजन डॉक्टर को लेने दें। यदि डॉक्टर हॉस्पिटलाइज होने का सजेशन देते हैं तो ही हॉस्पिटलाइज हो। आप खुद डिसीजन लेकर हॉस्पिटलाइज होते हैं तो आपका कोरोना रक्षक पॉलिसी के अंतर्गत क्लेम रिजेक्ट हो सकता है। यदि जानकारी काम की लग रही हो तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करके मुझे प्रोत्साहित जरूर करें। बाद में आप लोग इस वीडियो को लाइक करना भूल जाते हैं। अब बात आती है कि कोरोना पॉजिटिव होने के बाद किसी को डॉक्टर ने हॉस्पिटलाइज होने का सजेशन दिया, उसके बाद वो पेशेंट हॉस्पिटलाइज हुआ, इसके बावजूद भी insurance कंपनी ने क्लेम को रिजेक्ट कर दिया तो क्या करें? जैसा कि इस केस में हुआ, जिस पर्सन ने क्लेम रिजेक्शन का कमेंट किया था, जब उनसे पूछा तो उन्होंने बताया कि वो डॉक्टर के सजेशन पर ही हॉस्पिटलाइज हुए थे। इसलिए सबसे बेहतर होगा आप अपने ट्रीटिंग डॉक्टर का रिकमेंडेशन और हॉस्पिटलाइजेशन के लिए जस्टिफिकेशन हॉस्पिटलाइजेशन के टाइम पर ही ले लें, क्योंकि आप और मैं एक कॉमन मैन हैं जो ट्रीटमेंट का डिसीजन खुद नहीं लेते बल्कि डॉक्टर की सलाह पर लेते हैं, ना कि किसी सर्कुलर और गाइडलाइन के आधार पर। क्लेम करते समय डॉक्टर की रिकमेंडेशन और डॉक्टर की जस्टिफिकेशन को क्लेम डॉक्यूमेंट के साथ सबमिट करेंगे तो क्लेम के सेटलमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से यह काफी अच्छा रहेगा। यदि आपका claim रिजेक्ट हुआ है तो सबसे पहले आप अपने ट्रीटिंग डॉक्टर से hospitalization का जस्टिफिकेशन ले लें। मतलब डॉक्टर उस डॉक्यूमेंट में यह एक्सप्लेन करेंगे कि इन्हें हॉस्पिटलाइज क्यों किया गया। उस डॉक्यूमेंट को एक claim रिव्यू रिक्वेस्ट के लेटर के साथ insurance कंपनी के claim डिपार्टमेंट में देकर claim को रिव्यू करने का रिक्वेस्ट करें और साथ में आपके claim के रिजेक्शन और आपके रिव्यू के रिक्वेस्ट के अपडेट के साथ आप insurance कंपनी के ग्रीवेंस रिड्रेसल ऑफिसर के पास कंप्लेन जरूर दर्ज करें। ग्रीवेंस रिड्रेसल ऑफिसर को जीआरओ भी कहते हैं। जीआरओ की ईमेल आईडी और एड्रेस आपको insurance कंपनी की वेबसाइट या आईआरडीए की वेबसाइट पर भी मिल जाएगी। मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आईआरडीए का लिंक दिया है। उस लिंक से आईआरडीए का एक पेज ओपन होगा। उस पेज पर आपको क्लिक here का ऑप्शन नजर आएगा। वहां पर आप क्लिक करेंगे तो एक्सेल में पूरी डिटेल मिल जाएगी। ग्रीवेंस रिड्रेसल ऑफिसर के पास अपनी शिकायत दर्ज करने से insurance कंपनी से आपको काफी फास्ट रिस्पॉन्स मिलेगा। यदि 15 दिन के अंदर आपका प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता है तो 15 दिन के बाद या insurance कंपनी ने 15 दिन के अंदर ही आपको कोई Solution दिया और आप उस Solution से खुश नहीं हैं तो insurance कंपनी से Solution मिलने के तुरंत बाद आप आईआरडीए के कंज्यूमर अफेयर्स डिपार्टमेंट में अपनी शिकायत जरूर दर्ज करें। आईआरडीए की वेबसाइट पर इसकी पूरी डिटेल मिल जाएगी। दोस्तों, आईआरडीए इंडिया में insurance की रेगुलेटरी बॉडी है। यहां जाने के बाद आपको इंसाफ जरूर मिलेगा। मैंने इसकी लिंक भी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दी है। आप चाहें तो आप insurance ओम्बुड्समैन के पास भी अपनी कंप्लेन रेज कर सकते हैं। मैं या कोई भी आपको सिर्फ रास्ता दिखा सकता है, लेकिन चलना आपको खुद होगा। आपको लगता है आपका claim सही है तो अपना हक पाने के लिए अपना प्रयास जरूर करें। कोरोना रक्षक ही नहीं, insurance के किसी भी claim के सेटलमेंट या insurance कंपनी के एक्शन या डिसीजन से आप खुश नहीं हैं तो इसकी कंप्लेन करें। इसकी डिटेल वीडियो मैं जल्द ही अपलोड करूंगा। यदि आपका भी कोरोना रक्षक के claim को लेकर कोई एक्सपीरियंस है तो प्लीज शेयर करें और आपके जानने वालों में जिन लोगों ने भी कोरोना रक्षक पॉलिसी ले रखी है उनके साथ इस वीडियो को जरूर शेयर करें। यदि आपके पास कोई सुझाव है कि मैं किस टॉपिक पर वीडियो बनाऊं तो उसे भी कमेंट बॉक्स में लिखें। सब्सक्राइब करें इस चैनल को और जुड़ जाएं हमारे साथ insurance प्रोफेशनल से insurance की जानकारी के लिए। और अंत में many thanks for watching this video.